Hello friends, welcome back to my channel Deep classes. आज के वीडियो में हम जानेंगे बदबू जैसी कहानियाँ शेखर जोशी को एक अलग धारा के पुरस्कर्ता कहानीकार के रूप में प्रतिष्ठित करती है। सिद्ध कीजिए। आज के वीडियो में हम इस क्वेश्चन के आंसर को जानेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही एमएसडी से रिलेटेड सभी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बदबू जैसी कहानियाँ शेखर जोशी को अलग धारा के पुरस्कर्ता कहानीकार के रूप में प्रतिष्ठित करती है, क्योंकि शेखर जोशी ने बदबू कहानी में युगीन संदर्भों को स्पष्ट रूप से पेश किया है। पंचवर्षीय योजनाओं की शुरुआत के बाद देश में औद्योगिकरण की प्रक्रिया शुरू हुई, लेकिन कल कारखानों का प्रबंधन पूंजीवादी सामंत मानसिकता वालों के ही हाथ में रहा। शोषण आधारित व्यवस्था ही उनका सुरक्षा कवच था, जिसे भेदने वालों को भी स्वीकार नहीं कर पाते थे। भारत में बढ़ती बेरोजगारी से वह अपनी शर्तों पर सस्ता श्रम पाते रहने को आश्वस्त थे। इसकी पुष्टि झुकी कमर वाले बुजुर्ग का यह बयान करता है कि इस नीली छतरी वाले का शुक्र करो कि यहाँ काम मिल गया। अच्छे भले पढ़े लिखे लोग धक्के खाते फिरते हैं। यह संदर्भ आज भी उतना ही प्रासंगिक है। बेरोजगार युवा आज भी अपनी योग्यता का काम करने को मजबूर है। इससे कर्म और फल का अनुचित संबंध, शोषण की संस्कृति विकसित होती है। सच और श्रम का महत्व आज़ादी के बाद कमज़ोर होता गया है, जिसको शेखर जोशी ने वर्तमान में भविष्य के रूप में प्रस्तुत किया है।
बदबू कहानी की प्रासंगिकता उनके सूक्ष्म पर्यवेक्षण शक्ति का परिणाम है, जो आज भी प्रासंगिक है। इस आधार पर देखें तो बदबू अपने समय की धारा का भी अतिक्रमण करती है। व्यवस्था के सामने घुटने टेके लोगों के बीच नौजवान के हाथों में बदबू का बचा रहना उसके सपने का जिंदा रहना है, जो कि शेखर जोशी मानते हैं कि एक दिन शोषण पर आधारित व्यवस्था का अंत होगा और वह अंत भी मजदूरों एवं नौजवानों के हाथों से ही होगा। यह शेखर जोशी की प्रगतिवादी चेतना का उद्घोषण है। मुंशी प्रेमचंद भी यही चाहते थे। प्रेमचंद ने कहा था, जो दलित है, पीड़ित है, वंचित है, चाहे वह व्यक्ति हो या समूह, उसकी हिमायत और वकालत करना साहित्यकार का फर्ज है। अतः शेखर जोशी को इस फर्ज को पूरा करते हुए सीधे प्रेमचंद की परंपरा से जुड़ने वाला कहानीकार मानने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए। इसी के साथ आज का हमारा वीडियो यहीं ख़त्म होता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.